हेलो, सभी को नमस्कार। नारायण साकार हरि की संपूर्ण ब्रह्मांड में सदा सदा के लिए जय जयकार हो, जय जयकार हो, जय जयकार हो। साकार महामातेश्वरी की संपूर्ण ब्रह्मांड में सदा सदा के लिए जय जयकार हो, जय जयकार हो, जय जयकार हो। मैं Vinita Singh एक बार फिर से आप सभी के सामने बदायूं उत्तर प्रदेश से। कुछ अभी काम करते करते घर में सोच रही थी हरि जी के बारे में। पुरानी इतनी अच्छी अच्छी यादें हैं जो सोचते हैं तो बहुत अच्छा लगता है, उनकी लीलाएँ हैं इतनी। तो बहुत ही एक इंटरेस्टिंग उनकी एक लीला है, आपको बताते हैं, बहुत मज़ा आने वाला है सुन करके। काफ़ी पुरानी बात है, 25 दिसंबर 2004 में दिल्ली सत्य का साथ हुआ था विशाल प्रोग्राम। तो हम सभी गए थे विद फैमिली, पूरा परिवार हमारा जाता है, गए हुए थे। उसके बाद जब वहाँ से वापस आए, एक्चुअली क्या है, हमारे यहाँ पहले कार्यालय बना हुआ था, तो जितना भी सामान होता है कमेटी का वो हमारे यहाँ रखा जाता था। मतलब जब मेरी शादी नहीं हुई थी मेरे मायके में, और जो महापुरुष जैसे रात में लेट वेट हो जाते थे तो वो भी भाई बहन रुकते थे आकर के। तो रात में जब हम लोग वहाँ से वापस आए दिल्ली से, लेट नाइट हो गए थे, तो कुछ महापुरुष अपने घर जिनके दूर थे वो वहाँ ठहरे हमारे यहाँ। फिर ऐसे ही कुछ देर तक चर्चा होने लगी कि प्रभु ने ये कहा, प्रभु का रूप हमने ऐसा देखा, ऐसा विराट रूप देखा। सबने अपनी अपनी आप बीती कुछ देर तक सुना रहे थे। उसी बीच में हमारे पापा जी बहुत ही सज्जन पुरुष हैं, क्या कहूँ मैं, थोड़ा कम बोलते हैं बहुत, वो उनकी आंखों से अश्रुधारा बहने लगी, रोने लगे हाथ जोड़ के। प्रभु की तस्वीर हमारे यहाँ बरामदे में लगी हुई थी, उसको देख करके, मतलब प्रभु से बहुत प्रेम करते हैं, लेकिन वो अपने आप के लिए ये कहने लगे कि सबको दर्शन होते हैं, सबको कुछ ना कुछ दिखाई देता है, प्रभु का चमत्कार दिखाई देता है, बट हम इतने पापी हैं, हमने इतने दुष्कर्म करे हैं क्या जो हमें प्रभु का दर्शन नहीं होता विराट रूप में, या हमें कुछ नहीं दिखाई देता। प्रभु पर उन्हें कोई शंका संदेह नहीं था, बस वो अपने लिए कह रहे थे कि हमें क्यों नहीं दिखाई देता, क्यों हमें चमत्कार नहीं दिखाई देता।
तभी अचानक क्या होता है कि जैसे वो इस तरीके से हाथ जोड़कर रो रहे थे और कहते जा रहे थे अपनी बातें, तभी अचानक उनके जो हाथ थे उनमें एकदम कंपन होने लगा। कंपन होने लगा, वो इस तरीके से कांपने लगे और उनके हाथ जो थे वो बिल्कुल चिपक गए। अब उन्हें कुछ महसूस हुआ, फिर उन्होंने जैसे सभी लोग बैठे हुए थे उस समय, जितने भी महापुरुष थे उन्होंने ये सारी लीला देखी कि अब पापा कह रहे हैं कि हमारे हाथ छूट नहीं रहे हैं, हमारे हाथ नहीं छूट रहे हैं। तो अब उस समय सोच के <laughs> हंसी भी आती है आज, लेकिन उस समय डर भी लग रहा था कि हैं क्या हो गया ये। तो फिर मम्मी मम्मी ने क्या, सभी ने एक एक करके, सबने एक एक करके उनके हाथ छुटाने का प्रयास किया, लेकिन हाथ इतनी मजबूती से चिपका दिए हरि जी ने कि वो हाथ छुट ही नहीं रहे थे। एक एक महापुरुष ने छुटा के देख लिए। अब वो इस तरीके से रोए सो रोए कांप रहे थे। तभी सबने कहा, मम्मी ने कहा, लो कह रहे थे कि चमत्कार हमें दिखाई नहीं देता है, देख लो अब चमत्कार हो गया, चमत्कार। तभी अब माफ़ी मांगो प्रभु से। तो उस समय हम लोग जो मंत्र दे रखा था, एक आप ही साकार एक आप ही निराकार, उसका जाप करवाया। सभी ने मिलकर वहाँ बैठकर सबने जाप किया, पापा जी ने भी किया और उन्होंने कहा कि प्रभु हमने देख लिया, आप तो आप हैं, मतलब बहुत भावुक हो गए। तो आज भी जब हम उसे सोचते हैं, कभी कभी पापा से कह लेते हैं <laughs> कि पापा उस दिन क्या हुआ था, <laughs> चमत्कार देखा था। तो जाप करने के बाद फिर पापा के हाथ अपने आप ही छूट गए एकदम। फिर इस तरीके से उन्होंने जब करे तो वो हाथ एकदम खुल गए। तो ये होती है, ये हमारी आंखों देखी है, हमारे घर की है ये लीला प्रभु की। तो कहते हैं कि त्यारी लीला का न पाया कोई पार की, महिमा त्यारी तुम ही जानो। हो त्यारी लीला का न पाया कोई पार की, महिमा त्यारी तुम ही जानो। तुम ही जानो हरि जी, तुम ही जानो, ओ सारे दुनिया के पालन हार की, लीला त्यारी तुम ही जानो। ओ त्यारी लीला का न पाया कोई पार की, महिमा त्यारी तुम ही जानो। धन्यवाद।